राष्ट्रपती जी के अभी वाषन पर इस दन्यवाद प्रस्तावों में बोलने का मोका दिया। अधिक तरे विशों पर बात हो चुकी है। मैं सबसे पहले मानिया राष्ट्रपती महोद्या का दन्यवाद इस बात पर भी करता हूँ। कि अगर अपना संबोधन हिंदी भाषा के अंदर दिया। उजने गुरु गोलोवर करजी ने एक जगा लिखा है। कि अगर किसी राष्ट्र को समाप करना हो तो उसके उसकी भाषा छेन लो। अगर वो भाषा से कट जाएगा तो अपने साहित्य से कट जाएगा। साहित्य से कट जाएगा तो अपनी संस्कृति से कट जाएगा। और भाषा साहित्य और संस्कृति से कट जाएगा तो अपनी राष्ट्यता सही कट जाएगा। और जिस देश की राष्ट्यता नहीं रहेगी वो राष्ट्र समापत हो जाएगा। इसलिए मैं तमाम मत्री भाषाओं का आधर करते हुए, जितनी भी हमारी मत्री भाषा है देश की उनका आधर करते हुए राश्टरपती जी का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने अपना अपना उद्धोधन हिंदी भाषा के अंदर दिया. मेरा विशे मेरी पार्टी की तरफ से कहा गया कि मैं सोशल जस्टिस पर कुछ अपनी बात करूँ मानेवर मानेवर आदमी केवल रोटी के उपर जिन्दा नहीं रहता है आदमी के पास एक मन भी होता है और इसी को दीन द्याल उपाद है जी ने कहा है चिती जिसको चित कहते है आदमी भूख को कठोरता से बरदास्त कर सकता है सारी रिक चोट को भी बरदास्त कर सकता है लेकिन मन के उपर जो चोट लगती है उसकी आस्था के उपर जो चोट लगती है उससे आदमी तिल मिला जाता है और उस अपनी आस्था और स्वाविमान की रक्षा के लिए आदमी कोई भी बड़े से बड़ा बलीदान देने के लिए तयार हो जाता है मानिय लक्षमन जी ने अपने पहले संबोधन में वीर बाल दिवस्ट का बारे में चर्चा की थी दो नाबालिक साहिब जादों ने किस तरह से अपनी आस्था को बचाने के लिए अपना बलीदान दिया ये इतियास के अंदर पन्नों के उपर दर्ज है मैं एक और वीर बालक की चर्चा करना चाहूंगा वीर हकीकत राय का जिकराता है इतियास के अंदर जब उनको कहा गया कि हकीकत नाम है तेरा तू समझता नहीं हकीकत को तू उल्टा जा रहा है छोड़ कर रहा है तरीकत को कुफर को छोड़ दे पाक कर ले नियत को गुना धुल जाएंगे ले मान अकामे सरीयत को यहां और आकबत दोनों जहां मैं सुर्खरू होगा नहीं तो यह देख ले तलवार होगी और तू होगा बारा साल के हकीकत राय ने क्या जवाब दिया कि तुम्हारे पास ताकत हैं मेरे पास है आत्मिक सक्ती तुम्हारे पास खंजर है मेरे पास है ओम की भगती ये वो दिल है जिसमें जोत परमेश्वर की है जगती करो तुम लाग कोशिस जोक कभी पत्थर को नहीं लगती तुम में इतनी तो हिम्मत है मेरा सर तुम उडवा दो लेकिन भादूर तब जानू जब मेरा धर्म तुम छुडवागा मानेवर आस्था के उपर जब चोट लगती है ये सबसे बड़ी चोट इनसान के उपर होती है और करोडों लोगों की आस्था के उपर मरहम जो लगाने का काम किया हिंदूस्तान के परधान मंतरी जिनरेंदर भाई मोदी जी ने राम मंदर की निव रखके किया केदार नात के जिरुन दार जिरुन दवार करके किया कासी विस्व नात के जिरुन दवार करके किया और मैं इसलिए कहता हूं कि आदमी के पास एक मन भी होता है केवल मातर रोटी के उपर आदमी निर भरनी होता है और हम ये तो सुनते हैं ताज महल किसने बनवाया हम ये सुनते हैं लाल किला किसने बनवाया लेकिन ये कभी नहीं सुनते कि ये बनाया किसने और पहली बार हिंदुस्तान के इत्यास में हिंदुस्तान के परधान मंत्री इंदरेंदर भाई मोदी जी ने राम मंदिर की नेव रखी तो उसके सिलबकार चंदरकान सोब्पुरा को सामने बिखा के उससे भूमी पूजन करवाया ये पहली बार सिलबकारों को सम्मान दिया गया है औरना कोई चर्चा नहीं होती कि ये बनाया किसने बनवाया किसने ये चर्चा होती है मैं मनेवर सामाजिक नय की बात कर रहा था सामाजिक नय केवल रोटी से या घर से भी पूरा नहीं होता है वस्तर से पूरा नहीं होता मैं चर्चा कर रहा था पहली बार हदूस्तान के अंदर अंडे मानने को बार दिवपों का परम्वीर चक्र विजटाओं के नाम पर नाम करण किया गया ये भी एक समजिक सम्मान है यह सेने-कों का भी सम्माank है समाजों का भी सम्माद है इसलिए समाजिक सम्माद क्योल मातर रोड़ी तक निर्वर्णी होता है मानियवर, मैं अभी चर्चा कर रहा THा, रामिंदर जी की मानियا, राष्ट पती जी ने ठीक कहा कि केवल मातरे मंदर निर्मान नहीं करवाए हमारी सरकार ने रास्टर पतीजिया में बोदर में कहा कि मेरी सरकार ने मंदर के साथ साथ मेडिकल कोलेजिज का भी निर्मान करवाया और नए बजट के अंदर 157 मेडिकल कोलेजिजों के साथ एक सो सताओन नर्सिज कोलेज का भी प्रावधान किया गया क्योंकि नर्स नहीं होगी तो मेडिकल के अंदर हमारी फिर देखवाल को उन करेगा भारत की ये सिंस्कृती है भारत की सिंस्कृती में देवताओं का शवरुप बहुत बड़ा है और विदुर निती को अगर हम पढ़ेंगे तो धरम की परिभाषा पूजा पदतिक तक्सीमत नहीं है विदुर जी ने लिखा है महाभारत के अंदर कि धरम की परिभाषा बहुत विश्तृत है वर्क्सों की हरियाली की रख्षय करना भी एक धरम है पानी को शुद रखना भी एक धरम है वायू की गुणवत्य रखना भी एक धरम है माबाप की शेवा करना भी धरम है और एक अबला की इज़्जत की रख्षय करना भी धरम है अपने राष्टर की ओपर बलिदान हो जाना भी एक बहुत बड़ा धरम है धरम की परिभाशा पूजा पदितिक तक्सिमत नहीं है इसलिए भारतिय संस्कृति में वायू को भी देवता की संगया दी गई है अगनी को भी देवता की संगया दी गई है जल को भी देवता की संगया दी गई है और जिसने भी मानवता के लिए जो भी उपकार का काम किया ह उनको देवता की संगा दी गई है और पहली बार भारत के अंदर भारत के परधान मंतरी अंदर बाई मोदी जी ने करोडों दलितों के उद्धारक बाबा साथ भीमराव अंबेडकर को देवता की संगा देते हुए उनके पांच करमस्थलों को तीरत के अंदर पांच पंच त बड़ा सम्मान उस कड़े और करोड़ों दलितों के उद्दार करने वाड़े देउता को दिया गया है ये मैं समाजी किन्याईकी में बात कर रहा था यहां तो मत्से तक को भी अवतार माना है यहां तो हुरा को भी अवतार माना है इसलिए मानेवर अभी महिला ससक्ती करने की बात हो रही थी मैं ग्रामिन पस्ट भूमी से आया हूं हमने ओ दिन देखे हैं अंदेरा होने से पहले महिलाएं सोचादी के लिए नहीं जा सकती थी और जाती खुले के इंदर बैठती कोई आदमी दिखाये देता अरे बहुत कोई आदमी आगया उठलो खड़ी हो गई फिर बैठ गी फिर कोई आदमी आ गया भी कोई आदमी आ रहा है उठलो कितना जिल्लत का जिवन हमारी माँ बेहने जिन्दगी जीती थी किसी ने कोई इस बात के उपर परवा की भारत के परधान मंत्री नरिंदर भाई मोदी जी ने साड़े नोक साग्यारा करोड सात लाक सतर परिवारों को सोचाले दे के भारत के महिलाओं को इस जिल्लत की जिन्दगी से मुश्वी दिल्वाई और उनको इजजट और सम्मान का जीवन देने का काम किया ये सबसे बड़ा काम परवान मंतरी नरिंदर भाई मोदी जी के नितरतों के अंदर हरे इंदूस्तान के को महिया करवाए और क्यों मात्र इतना ही नहीं अभी यो चर्चा कर रहे थे हमें डाक्टर साहब चले गए कहीं मात्रतव की बात मात्रतव अवकास को 12 सप्ता से बढ़ा कर 26 सप्ता किया गया मैं मानेवर एक बात करना चाहता हूं कि लंबे समय तक हिंदुस्तान के दलितों क पिछड़ों को एक सबसीडी के जिवन के उपर आधारित करके अपने वोट पैंक के रूप में परिवर्तर करने की कोशिश की गई कि मैं समय आएगा तुम्हें कन्यादान की रासी दे देंगे तुम्हारे सकूल को बच्चों को सकूल में बसता दे देंगे तुम्हें तीन इस समाधान नहीं है मैं लंगडे को लाठी के सारे नहीं चलाना चाता मैं लंगडे को टांग लगाना चाता हूं ताकि अपने पैरों के उपर खड़या हो जाए इसलिए इस मौझूदा बजट के अंदर जो प्रावधान किये गए दलितों को पिछड़ों को वादिवासि है मानेवर आदमी घर की बड़ी चाहत होती है पहली बार साथ वर्सों के अंदर दो क्रोड उनासी लाख घरों का निर्मान किया गया और दो हजार तेईस चोबीस के अंदर 67% बजट में बोदोतरी करके 89,000 क्रोड रुपे का अतिरिक्ट परावधान किया गया ये हिंदोस्ताम के अंदर पहली बार इस बार ये बजट के अंदर परावधान किया गया इसलिए मानेवर मेरे जिम्में साथ और क्योल मातर समाजी एक नहे के उपर बात करने की लेकिन मै मैं सिल्पकार समाज से तालुकात रखता हूं मैं विश्व कर्मा समाज से तालुकात रखता हूं इसलिए मैं वह अपनी बात कहना चाहता हूं भारत के अंदर क्या रहा आपका समय खतम हो रहा है आपकों क्लूड के मैं एक मिनिट मैं पस अपनी बात को समाप्त कर आज तक शिलिप कर्मा विश्व कर्मा परिवार के जितने भी वनसज। है उन वस्वनसज। के रिन देने के लिए पहली बार भारत सरकार के बजट में देश के क्रोणों विश्व कर्मा मनसजों को देश के सिलिप कारों को आर्थिक, सामाजिक, सेक्षिनिक और तक्निकी रुप से सम्मर्ज बनाने के लिए प्राउधान किये गए हैं बारत के प्रदानमंतरी निरंदर भाई मोदी जी का मानियम निर्मला सितारमन जी का इसके लिए दन्यवाद करता हूँ और हम सजय उस बात के लिए भारी रहेंगे आपने जो मुझे समय दिया बहुत बहुत धन्यवाद मैंने बहुत दन्यवाद जी